नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel exam hive में। और आज हम आपके सामने नेक्स्ट थर्टी क्वेश्चनों के साथ हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको हमारी वीडियो की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। तो आइए चलते हैं अपने सिक्सटी वन क्वेश्चन की तरफ। Cosmozoic theory was proposed by. Cosmozoic theory जो थी वो किसने प्रपोज की थी? तो इस थ्योरी को पेंस्पर्मिया भी बोला जाता है और ये दी थी रिक्टर ने 1865 में।
इसके थ्रू बोला गया था कि जो लाइफ है वो अर्थ पे आई है थ्रू सम हेवनली बॉडी, जिनको हम मेट्रॉइड्स बोलते हैं। ओके, क्वेश्चन 62 पे आइए। Connecting link between annelids and Mollusca is, जो कनेक्टिंग लिंक होते हैं बिटवीन एनालिड्स एंड मोलस्का वो किस में पाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर रहेगा हमारे पास नियोप्लीना। ओके, अगर हम बात करें बाकी ऑप्शनों की तो इसमें फर्स्ट है पेरी पेरीपेटिस। ओके, तो जो पेरीपेटिस है उसमें पाए जाते हैं connecting link between annelids and Arthropoda के, और जो हमारे पास प्रोट्रोस्पोंजिया है उसमें पाए जाते हैं connecting link between protozoa and Porifera के, और जो लास्ट है आर्कियोप्टेरिक्स उसमें पाए जाते हैं connecting link between reptile and birds के। तो इसका सही आंसर रहेगा हमारे पास नियोप्लीना। ओके, क्वेश्चन नंबर हम आते हैं 63 पे। Which antibody initiate allergic reaction, कौन सी एंटीबॉडी इनिशिएट करती है एलर्जिक रिएक्शन? तो इसका सही आंसर रहेगा हमारे पास आईजीई। यहाँ से एक, एक और क्वेश्चन बनता है कि which is the largest antibody, question ऐसे भी पूछा जाता है, तो इसका आंसर रहेगा आईजीएम। ये हम ऐसे बोल रहे हैं कि ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 64, several plant pathogen can be controlled by which biocontrol agent. तो इसका सही आंसर रहेगा trichodermia, Trichoderma. Option B is a correct. ये क्या होता है, ट्राइकोडर्मा क्या है, एक फ्री लिविंग फंगस है। ओके, जो कि एक बायो कंट्रोल एजेंट की तरह हम इसको यूज़ करते हैं several plant pathogen for the control of plant diseases के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 65 question, a free living anaerobic nitrogen fixing bacteria is. जो free living aerobic anaerobic nitrogen fixing bacteria कौन सा है? तो इसका सही आंसर है क्लॉस्ट्रीडियम। और जो बाकी हैं एजोबैक्टर, वो भी free living nitrogen fixing bacteria है, लेकिन वो एरोबिक है जो कि ऑक्सीजन को यूज़ करता है। और राइजोबियम जो है वो एक सिम्बायोटिक बैक्टीरिया है। ओके, क्वेश्चन नंबर 66 पे आइए। Which is not a tool of recombinant DNA technology, कौन सा इनमें रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का टूल नहीं है? तो पहला ऑप्शन है रिस्ट्रिक्शन एंजाइम। रिस्ट्रिक्शन एंजाइम क्या करता है, कट करता है डीएनए को स्पेसिफिक सीक्वेंस में। और वेक्टर क्या करता है, कैरी करता है फॉरेन जेनेटिक मटेरियल को अनदर सेल तक। और पॉलीमर्स एंजाइम क्या करते हैं, यूज होते हैं सिंथेसिस सेगमेंट ऑफ डीएनए के लिए। तो इनमें जो रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का टूल नहीं है तो वो ऑप्शन है इंट्रॉन, ऑप्शन डी। बाकी जो तीन है वो रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के टूल हैं, लेकिन इंट्रॉन नहीं है, क्योंकि इंट्रॉन क्या है, एक नॉन कोडिंग सीक्वेंस है आरएनए की। ओके, क्वेश्चन 67 पे आइए। Mycorrhizae are more common in, तो ये क्या होता है, ये एसोसिएशन होती है between fungus and the root of higher plant में। ये पाया जाता है यूकेलिप्टस में और ये फाउंड होता है ओलिगोट्रॉफिक सॉइल में। तो इसका सही आंसर रहेगा हमारा ऑप्शन बी, ओलिगोट्रॉफिक सॉइल। ये ऐसी सॉइल होती है जिसमें न्यूट्रिएंट्स जो होते हैं वो लो होते हैं, न्यूट्रिएंट्स की जो वैल्यू रहती है ना वो लो रहती है। क्वेश्चन नंबर 68 पे आइए। Pyramid of number in grassland ecosystem is, तो इसका सही आंसर रहेगा अपराइट। 69 क्वेश्चन पे आइए। Which animal is the symbol of World Wildlife Fund? कौन सा वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ फंड का सिंबल है, कौन सा एनिमल? तो इसका सही आंसर रहेगा red panda. Option B is a correct. Question 70 पे आइए। Common indicator organism of water pollution is, water pollution के लिए कौन सा कॉमन इंडिकेटर है? तो इसका सही आंसर है Escherichia coli. Question 71, haemocoel occur in, तो हेमोसोल क्या है? हेमोसोल एक ब्लड कंटेनिंग कैविटी होती है जो कि अर्थपोड, आर्थ्रोपोडा एंड मोलस्का में पाई जाती है। तो हमारे पास ऑप्शन में आर्थ्रोपोडा है, मोलस्का नहीं है, तो इसका सही आंसर रहेगा हमारे पास Arthropoda. Option D is correct. 72, sponges are, sponges क्या हैं? तो स्पंजेस जो होते हैं वो फाइलम पोरीफेरा के अंडर आते हैं। इनमें ना माउथ होता है, ना मसल्स होती हैं, ना हार्ट होता है और ना ब्रेन होते हैं, और दे डू नॉट मूव, ये एक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक नहीं जा सकते। तो इनमें जो सिक्रीशन होता है वो एक्सक्रीशन होता है वो अमोनिया को होता है, इसलिए ये अमोनोटेलिक होते हैं। तो इसका सही आंसर रहेगा हमारे पास option A ammonotelic. Question number 73 पे आइए। Fresh water polyp is, fresh water polyp क्या है? तो इसका सही आंसर है hydra. Option A is correct, correct. Hydra क्या होता है? एक स्मॉल एनिमल है जो कि फ्रेश वाटर में रहता है और इसकी लेंथ देखें तो 10 मिलीमीटर टू 30 मिलीमीटर रहती है और इसकी अगर हम विड्थ देखें तो वो अबाउट 1 मिलीमीटर तक रहती है।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फोर पे आइए। Segment of tapeworm are, segment जो होते हैं टैप वॉर्म की उनको क्या कहा जाता है? तो उसको कहा जाता है प्रोग्लो, proglottids. Option C is correct. तो ये क्या होता है? ये एक रिप्रोडक्टिव पार्ट है जो कि मेल एंड फीमेल दोनों कैरी करता है। तो इसका सही आंसर रहेगा proglottids. Question number seventy five, syncytial epidermis occur in. तो ये एक मल्टी लेयर्ड एपिडर्मिस होता है जो कि किसमें पाया जाता है? एस्कैरिस में। तो इसका सही आंसर रहेगा Ascaris. Question number seventy six, each foot of ostrich have. तो इसका सही आंसर है हमारे पास टू अनइक्वल डिजिट्स। होता क्या है, ऑस्ट्रिच जो है वो ऐसा ऐसा बर्ड है जिसमें डेक्टाइल फुट होते हैं, जिस जिन इसका मतलब है टू डिजिट्स होते हैं जिनमें। और जो ऑस्ट्रिच जो है जिसमें जो लार्ज इनर टोज होते हैं उसमें नेल होते हैं, और जो आउटर टोज होता है उसमें कोई भी नेल नहीं होता। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन पे आइए। स्नेक लैक, स्नेक में क्या नहीं होता? तो इसका आंसर है tympanum. Option B is correct. Question seventy eight, Hyla is. तो हाइला क्या है? तो हाइला जो है वो एक ट्री फ्रॉग है और ये सबसे स्मॉलेस्ट स्पीसीज है फ्रॉग की, और ये अपनी ज़्यादा जो अपनी लाइफ होती है वो कहाँ स्पेंड करती है? ट्रीज पे। ये अपनी पूरी लाइफ कहाँ बिता देता है? ट्रीज पे। इसीलिए हम इसको क्या बोल देते हैं? Tree frog. Question number seventy nine, shark are. Shark क्या है? तो शार्क जो होते हैं, अब आपको पता है जो वीवीपेरस होते हैं वो ऐसे एनिमल्स होते हैं जो कि चाइल्ड बर्थ देते हैं। ओवीपेरस जो होते हैं वो एग, एग के थ्रू अपने बर्थ देते हैं, और जो ओवीपेरस होते हैं वो क्या होते हैं? एग लेइंग एनिमल्स होते हैं जो कि जिनके which contain embryo inside the egg, okay, और that remain in the mother body until they are ready to hatch. तो इसका सही आंसर रहेगा ovoparous. Sharks are ovoparous. Okay, okay. Evisceration is found in. Evisceration क्या होता है? ये एक ऐसी प्रोसेस होती है जिसमें इजेक्शन हो जाती है इंटरनल ऑर्गन की। ये यूज़ करते हैं फॉर ए डिफेंस मैकेनिज्म में। तो ये पाई जाती है इक्नोडर्मेटा में। ओके, तो इसका सही आंसर रहेगा Echinodermata. Option A is correct.
आगे आते हैं हम क्वेश्चन पे। Which of the following has maximum genetic diversity in India? सबसे ज़्यादा कौन सी जेनेटिक डाइवर्सिटी पाई जाती है इंडिया में? तो ये पाई जाती है मैंगो की। ओके, तो इसका सही आंसर रहेगा mango. Question number nine ninety five, which of the following is an edible fungi? Edible fungi कौन सी है? तो एडिबल फंजाई होती है जिसको हम खाते हैं, तो इसका सही आंसर रहेगा अगैरिकस, अगैरिकस सॉरी, तो इसका सही आंसर रहेगा अगैरिकस। क्वेश्चन नंबर 96 पे आइए। Which of the following are intracellular obligate parasite? Intracellular obligate parasite कौन सा है? तो इसका सही आंसर रहेगा हमारा वायरस। वायरस जो है वो इंट्रासेलुलर ऑब्लिगेट पैरासाइट है। होता क्या है, इसका जो प्रोटीन कोट होता है वो कैप्सिड का बना होता है, जिसमें कि न्यूक्लिक एसिड होता है, आइदर आरएनए भी हो सकता है, डीएनए भी हो सकता है। और ज-, उनके पास कोई भी, they do not have enzyme, उनके पास कोई भी एंजाइम नहीं होता फॉर प्रोटीन सिंथेसिस के लिए, इसलिए ये लिविंग होस्ट ढूंढते हैं अपनी मल्टीप्लिकेशन के लिए, इसलिए ये कौन सा है, इंट्रासेलुलर ऑब्लिगेट पैरासाइट है। 97 पे आइए, club moss belong to. Club moss किस में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं टेरिडोफाइटा में। तो इसका सही रहे, आंसर रहेगा टेरिडोफाइटा। इसमें क्लब मॉस भी पाए जाते हैं और इसमें हॉर्स टेल, हॉर्स टेल भी होते हैं। Question number 98, male gametes in angiosperm is produced by. तो जो मेल गैमीट्स होते हैं एंजियोस्पर्म में वो प्रोड्यूस होते हैं बाय जनरेटिव सेल। एंजियोस्पर्म में जो होते हैं वो टू टाइप्स के सेल होते हैं, एक होते हैं वेजिटेटिव सेल और एक होते हैं जनरेटिव सेल। जो वेजिटेटिव होते हैं वो नॉन रिप्रोडक्टिव सेल होते हैं और जो जनरेटिव सेल्स होते हैं वो रिप्रोडक्टिव सेल होते हैं। तो एंजियोस्पर्म में क्या होता है, जो वेजिटेटिव ट्यूब सेल होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं पॉलन ट्री, पॉलन ट्यूब, और जनरेटिव सेल होते हैं वो प्रोड्यूस करते हैं स्पर्म सेल और male gamete. 99, external fertilization occur in majority of. External fertilization किस में होती है, मेजोरिटी, जो मेजोरिटी है वो किस में है इन ऑप्शनों में से? तो इसका सही आंसर रहेगा एल्गी में। तो इसका option A is correct. External fertilization क्या होती है, ऐसी फर्टिलाइजेशन जो कि आउटसाइड द बॉडी होती है, तो ये रहेगी एल्गी में। 100, and algae which is rich in protein. कौन सी एल्गी है जो रिच इन प्रोटीन है, जिसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन होते हैं? तो इसका सही आंसर है क्लोरेला। क्लोरेला जो है वो रिच इन प्रोटीन है। क्लोरेला कहाँ पाया जाता है? फ्रेश वाटर में। सिंगल सेल्ड एल्गी होता है। और आपको पता होना चाहिए ये फर्स्ट फॉर्म है प्लांट की जिसमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है और इसमें सबसे ज़्यादा प्रोटीन रहती है 45%, इसलिए इसको प्रोटीन रिच बोला जाता है एल्गी। ओके, तो ये हमारे क्वेश्चन थे, उम्मीद है आपको अच्छे लगे होंगे। अगर आपको अच्छे हैं लगे हैं तो चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।